बहुत भांति ले चतुरई करो भजन की बात, पर रंच प्रेम की छटा बिन सब नीरस है जात। सेवक जी महाराज एक स्थान पर लिखते हैं, गावत गीत रसाल और भाल तिलक शोभित घना, पर बिन प्रीत ही बेहाल श्री हरिवंश कृपा बिना। यहां कहने का तात्पर्य ये है, पूर्व भी कई बार हम इस विषय पर, इस बिंदु पर चर्चा कर चुके। जैसा दादू कहते हैं कि घीव दूध में रम रया, व्यापक सब ही ठौर, भगवान सर्वत्र हैं। ये कहते तो सब हैं, पर क्या वस्तुतः जानते हैं? यदि जानते हैं तो फिर प्रतिकूल आचरण कैसे करते हैं? कौन है यहां, आप जितने जन भी यहां पर बैठे सुन रहे हैं, आप में से कौन ऐसा है जिसने ये बात पहली बार सुनी हो कि भगवान सब जगह हैं, भगवान सर्वत्र हैं, हरि व्यापक सर्वत्र समाना? ये बात किसी ने पहली बार सुनी हो ऐसा मुझे नहीं लगता। तो ये बात आपने और मैंने सुनी है, और हो सकता है कभी किसी को कही भी हो। तो कहते सुनते तो आप और मैं ये बात है, पर यदि ये बात है तो विचार करना चाहिए कि क्या हम इस बात के अनुकूल आचरण करते हैं। यदि जीव ये जान ले, यदि जीव ये मान ले कि भगवान हैं, सर्वत्र हैं और मुझे देख रहे हैं, तो फिर पाप तो कभी कर ही नहीं सकता, फिर किसी से द्वेष तो कभी कर ही नहीं सकता, किसी का अहित का चिंतन तो कभी कर ही नहीं सकता। तो ध्रुवदास जी कहते हैं कि भाई कहते सुनते तो बहुत लोग हैं, पर जैसा गोस्वामी जी कहते कहत सुनत दशा हृदय नहीं आवे। तो यहां कह रहे बहुत भांति ले चतुरई करो भजन की बात, बड़े सुंदर सुंदर शब्दों में और बड़ी बड़ी मीठी मीठी बातों से, कोई अपनी वाणी के कौशल से किसी को थोड़े से समय के लिए लुभा सकता है, किसी को अपनी ओर आकर्षित कर सकता है। पर मैं कई बार आपको कहता हूं, संत तो वो है भाई जिसकी बात से आपकी बात बनना आरंभ हो जाए। और बात बनना क्या है कि स्वार्थ छूटकर और परमार्थ में मन लगने लगे। 100 की बात एक है, सार की बात यह है कि सच्चे संत की शरण में बैठ मिले विश्राम। संत का एक लक्षण होता है, मैं कई बार आपको कहता हूं, संत को देखकर नहीं पहचाना जाता भाई, केवल देखकर संत को नहीं पहचाना जाता, संत को अनुभव किया जाता है। वही संत है भाई जिसके पास में बैठकर ये जो विषय का विष है ये धीरे धीरे उतरने लगे, जिसके पास बैठकर, जिसके संग से संसार से मन हटकर और प्रभु की ओर आगे बढ़ने लगे। तो दादू कहते हैं घीव दूध में रमी रया, व्यापक सब ही ठौर। और फिर कहते हैं दादू बकता बहुत हैं, हम लोगों को वक्ता कहा जाता है ना, पर वो कहते हैं कि जो बिना अनुभव के बोलता है वो वक्ता नहीं है, वो तो बकता है। बकता है माने वृथा अपलाप करता है, उसकी बात का कोई मोल नहीं है, उसकी बात से कोई लाभ नहीं होता। अरे कहने वाले की बात से स्वयं को लाभ नहीं होता, दूसरे को क्या होगा? तो कह रहे दादू बकता बहुत हैं पर मथी काढ़े तय और। घी दूध में है, दूध के एक एक बूंद में घी है, सब जानते हैं, लेकिन जिन्होंने दूध का दही बनाया है, फिर उसको मथा है, माखन निकाल कर उसको तपाया है, घी बनाया है, ऐसी प्रक्रिया करके और उसका अनुभव करने वाले थोड़े हैं। जानने कहने वाले बहुत हैं, सुनने वाले उससे भी अधिक हैं। कहने सुनने वालों की तो भीड़ है भाई, पर सत्य को जानने वाले बड़े थोड़े हैं। यहाँ ध्रुवदास जी कह रहे हैं प्रेम की बात करने वाले तो आपको बहुत मिलेंगे, और बहुत क्या, मैं कहता हूँ आप मैं हम सब कभी ना कभी कहीं ना कहीं किसी ना किसी से प्रेम की बात करते ही आए हैं। लेकिन आपका मेरा प्रेम, आपकी मेरी प्रीत कैसी थी, उससे श्रेष्ठ कुछ और मिला तो वहां से आगे बढ़ गए। कहीं कोई स्थिति परिस्थिति हमारे प्रतिकूल हुई तो वहां से आगे बढ़ गए। तो आपका मेरा प्रेम तो कैसा रहा कि जैसे धूप छां होती है, आती रही और जाती रही। और ध्रुवदास कह रहे हैं आवत जात न जानिए, उसे प्रेम नहीं कहना चाहिए। जैसे छां और धूप, जो धूप छां की तरह आता रहे जाता रहे, कभी घटे कभी बढ़े, बोले उसको प्रेम नहीं कहना चाहिए। उसको प्रेम कहना मानना स्वयं की भूल है। फिर लोग कहते हैं कि भाई हमने बड़ा प्रेम किया, हमको बड़ी पीड़ा मिली। प्रेम से पीड़ा नहीं मिलती भाई, प्रेम से पीड़ा नहीं मिलती। यदि पीड़ा मिल रही है तो अर्थात जो भाव है वो प्रेम नहीं होगा, कुछ और होगा। प्रेम का लक्षण तो स्पष्ट करते हैं संत नारद जी भक्ति सूत्र में बताते हैं, कहते हैं गुण रहितम। प्रेम ना सत्वगुणी है, ना रजोगुणी है, ना तमोगुणी है, वो त्रिगुण से अतीत है। प्रेम के जैसा बस प्रेम ही है। अनुभवी जानता है कि प्रेम कैसा होता है। गुण रहितम, कामना रहितम, उसे अपने सुख की लेश मात्र भी कोई कामना नहीं है। वो तो आया ही मिटने के लिए है, वो मांगने जांचने के लिए नहीं आया, वो लेने देने के लिए नहीं आया, उसे खोने पाने की भी चिंता नहीं है। सेवक जी महाराज कहने स्वर्ग ना इच्छे नरक ना डरे, धरे धर्म हरिवंश को। प्रेम तो न्यौछावर करने के लिए आता है, स्वयं को विसर्जित करने के लिए आता है। गुण रहितम कामना रहितम सूक्ष्मतरम। एक स्थूल प्रेम होता है, ध्रुवदास जी कहते हैं, कभी घटता है कभी बढ़ता है, कभी आता है कभी जाता है, दिखाई देता है प्रेम के जैसा पर प्रेम नहीं है। सूक्ष्मतरम, और फिर कहते हैं अविच्छिन्नम, उसकी धारा कभी कुंठित नहीं होती। वो तो बस आया और उसके बाद बढ़ता ही चला गया, बढ़ता ही चला गया।
और अंत में कहते हैं अनुभव रूपम। फिर कहते हैं भाई बहुत क्या कहें इसके विषय में, जिस तन लागे सो तन जाने। मीरा कहती है ना, एरी मैं तो दर्द दिमानी, मेरो दर्द ना जाने कोए। सखियां सहचरियां पूछती हैं मीरा जी से कि आपको क्या दुख है, आपको क्या पीड़ा है, सब तो आपके अनुकूल है, आपके पति आपके अनुकूल हैं, जैसा आप चाहती हैं वैसी आपके अनुकूल सब व्यवस्था है, फिर भी आप अपने गिरधर गोपाल की सेवा भी करती हैं, वो भी आपको देखकर हंसते मुस्कुराते रहते हैं, आपको पीड़ा क्या है? तो मीरा कहती थी कि एरी में तो दरस दीवानी और मेरो दर्द ना जाने को, घायल की गति घायल जाने, कै जिन घायल होए। और फिर अंत में कहती थी कि तुम मेरी चिंता मत करो, मेरी चिंता मत करो। मीरा के प्रभु पीर मिटेगी, मीरा के प्रभु पीर मिटेगी, जो वैद सांवलिया होए, एरी मैं तो दरस दीवानी, मेरो दर्द ना जाने को। अनुभव रूपम। तो ये है तो प्रेम है कि नहीं तो कुछ और होगा, और यदि कुछ और होगा तो फिर परिणाम भी कुछ और आएगा, परिणाम भी कुछ और आएगा। अरे प्रेम जन्य जो पीड़ा है, उस पीड़ा पर तो संसार का समग्र सुख न्यौछावर किया जा सकता है। किया है प्रेमियों ने, प्रेमियों ने अपने एक प्रेमाश्रु पर संसार का सर्व सुख न्यौछावर किया है। उद्धव गोपियों के आंसू पोंछने ही तो आए थे, पर गोपियों ने कहा हम तेरी बात सुनना भी नहीं चाहती। जो चर्चा, जो वार्ता हमें कृष्ण की स्मृति से कहीं और ले जाए, हमें वो सुनना भी स्वीकार नहीं है। तू हमें कुछ करने के लिए कहता है, अरे हम तेरी बात सुनने को भी तैयार नहीं है। ये अश्रु ही हमारा परम धन है, यही हमारा जीवन धन है। अरे ये हमारी संपत्ति है, हमने कमाई है, इन्हें नहीं खो सकती हैं हम। तो ध्रुवदास जी कहने बोले प्रेम की बात बड़ी चतुराई से बहुत करने वाले आपको मिल जाएंगे, और मुझे तो लगता है क्षमा करना, बुरा नहीं मनाना, आप मैं हम तक आज तक चतुराई से प्रेम की बात ही तो कहते सुनते आ रहे हैं। मेरा कहना भी चतुराई है, आपका सुनना आप जाने। पर कहते रंज प्रेम की छटा बिन सब नीरस है जात, परंतु आवश्यकता पड़े और उस प्रेम का कहीं दर्शन ना हो तो ये इतनी बड़ी बड़ी बातों का क्या मोल और क्या लाभ।
और मैंने तो आपको पूर्व भी स्मरण हो तो कहा था, मैंने ऐसे ऐसे संतों का दर्शन किया है जिनको दो बात भी ठीक से कहना नहीं आता, लेकिन उनके आभा मंडल में, उनके चरित्र में कोई ऐसी खुशबू आती है कि उनका दो घड़ी का संग हृदय में भगवत भाव उत्पन्न कर देता है। बात तो कहनी नहीं आती मेरे प्रकार से, जैसे मैं आपको बात बनाकर सुनाता हूं, ऐसी बात तो शायद वो बनाकर नहीं सुना पाते, लेकिन कुछ है भाई उनके पास में ऐसा कि उनके निकट भी बैठो तो उनका मौन भी आपको भीतर कहीं आनंद से भर देता है। रंच प्रेम की छटा है वहां पर। तो प्रयास जो करना है वो उसी प्रेम बिंदु को प्राप्त करने का करना है, नहीं तो ध्रुवदास के लिए उसके अतिरिक्त कहना सुनना कहीं लेकर नहीं जाता भाई, ये कहीं लेकर जाने वाला नहीं है। जन्म जन्म मुनि जतन कराही। कबीर कहते अरे जुग भया, ये माला फेरते तो जुग बीत गया, पर फिरा न मन का फेर, मन का मन का फेर कबीरा, मन का मन का फेर। प्रणाम। फिर कह रहे पानी मोती की यथा ऐसो भजन स्नेह, जाके उर झलकत रहे तिन्ही धरी ध्रुव देह। पूर्वी व्यासपीठ से निवेदन हुआ था कि भजन तो ऐसा हो कि आपको देखकर किसी को आपके इष्ट की स्मृति हो जाए। आप आज इसका अनुभव करिए। मैं हनुमान जी की वार्ता करूंगा, आपके मन में सहज राम जी आ जाएंगे। मैं मीरा जी की बात करूंगा, गिरधर गोपाल सहज आ जाएंगे आपके मन में। तो जो भजन है कोई साधारण वस्तु नहीं है भाई। मैं एक छोटा सा उदाहरण आपको बहुत समय से देता हूं, पर वो बड़ा काम का है, महत्वपूर्ण है कि छोटी सी वस्तु भी अपना प्रभाव दिखाती है। छोटी सी वस्तु, उसमें अपना कुछ गुण है, उसमें उसका कुछ प्रभाव है। एक साधारण सा इत्र आप लगाकर निकल जाइए, वातावरण महक जाता है थोड़ी देर के लिए। साधारण सी वस्तु में इतना प्रभाव है, भजन में प्रभाव नहीं होगा? आप भजन करते हैं, आपको भी खबर नहीं पड़ती है। ऐसा कैसा भजन है, ऐसा कैसा भजन है? एक बार इस बात का चिंतन करना चाहिए, विचार करना चाहिए कि भजन का प्रभाव नहीं होगा। इसीलिए तो जिन्होंने वास्तविक रूप में भजन किया, उन्होंने माला पहनी तो पहनी, नहीं पहनी तो नहीं पहनी, माला फेरी तो फेरी, नहीं फेरी तो नहीं फेरी, तिलक लगाया तो लगाया, नहीं लगाया तो नहीं लगाया। और ऐसी बात महाप्रभु सुधानिधि में कहते हैं। महाप्रभु कहते हैं कि जिनका मन भजन भावना में रम गया है, जिनका मन वास्तविक रूप से भजन परायण हो गया है, बोले वो माला चंदन ग्रहण करें तो कोई लाभ नहीं है, ना करें तो उन्हें कोई हानि नहीं है, क्योंकि जो लगना चाहिए था भजन में वो लग गया, वो लग गया।
और मन के लगे ही काज है, तन के लगे न काज। मन के लगने से ही काम है भाई। और यदि भजन होगा तो वो झलकेगा। कैसे? जैसे मोती का लावण्य झलकता है, मोती के लावण्य से ही मोती की कीमत पता चल जाती है कि उसका लावण्य कैसा है, उसकी आभा कैसी है। जब भजन करोगे तो आत्मा का सौंदर्य प्रकट होगा ना। जीव जैसे ही भगवत चरणारविंद की छाया में पहुंचता है, जीव जैसे ही भगवत सेवा करने लगता है, उसकी आत्मा का सौंदर्य प्रकट होता है। जो आपका वास्तविक सौंदर्य है, वो सत्य चित्त आनंद जो आपके भीतर छुपा बैठा है, वो प्रकट होता है, उजागर होता है। और केवल आपको नहीं, सारे संसार को प्रत्यक्ष होता है, सारे संसार को प्रत्यक्ष होता है। पूर्व भी मैंने आपको एक बार शायद कहा था कि जब मीराबाई साहब पाँव में घुंघरू बांधकर नृत्य करती थी तो उनको देखता कौन था, कौन उनका दर्शन करता था? बड़े बड़े सिद्ध, बड़े बड़े ऋषि मुनि, तपस्वी, त्यागी, सन्यासी चल चल कर, दूर दूर से चलकर मेवाड़ आते थे मीराबाई साहब का दर्शन करने। दूर दूर से चलकर आते थे उस भक्तिमती का दर्शन करने। किसी सुंदरी स्त्री को नृत्य करते देखने के लिए साधु नहीं आते थे। वो जो कृष्ण भक्ति छलकती थी, एक एक पद की थाप पर जाने कितने कितने भक्तों का मन मयूर नृत्य करने लगता था। और मुझे तो लगता है धन्य धन्य वो जन होंगे जिन्होंने इस दिव्य दृश्य को अपनी दृष्टि से देखा होगा। क्योंकि मैं समझता हूं कि भगवान का दर्शन सुलभ है, पर भगवान के भाव में रंगे किसी प्रेमी भक्त का दर्शन बड़ा दुर्लभ है। भगवान कहते हैं ऐसा एक भक्त तो त्रिभुवन को पवित्र करने वाला होता है, जिसके नेत्र प्रेमाश्रु से भरे हो, जिसका कंठ स्वर गदगद होता हो, वाणी स्खलित होती हो, रोम रोम पुलकित होता हो, ऐसे किसी भक्त का दर्शन बड़ा दुर्लभ है भाई। पुण्य के पुंज का परिणाम है ऐसे किसी भक्त का दर्शन। तो यदि भजन करोगे तो वो झलकेगा, झलकेगा, सहज झलकेगा। भजन का प्रभाव प्रताप है ऐसा, आपके आभा मंडल में भजन झलकेगा। इसीलिए मैं कई बार आपको कहता हूं, आपका व्यवहार पूजा जैसा पवित्र हो जाएगा, आपका कर्म पूजा जैसा पवित्र हो जाएगा, आपके चरित्र से एक खुशबू आएगी। चंदन के वृक्ष के निकट जितने वृक्ष होते हैं ना, वो भी चंदन के से हो जाते हैं, वो भी चंदन के से सुवासित हो जाते हैं। बहुत बार किसी प्रकार से माताएं बहनें या और कोई प्रश्न करता है ना कि परिवार में बड़ी प्रतिकूलता है, कैसे भजन करें और कैसे उनको भजन में लगाएं। किसी को भजन में लगाने की एक ही विधि है भाई, आप ईमानदारी से भजन करिए, आपके चरित्र से वो खुशबू प्रकट होगी। ना तो भगवान साधारण है और ना भक्ति।
ना भगवान साधारण है, ना भक्ति, और ना वो भाव जो भक्ति की कृपा से आपके हृदय में प्रत्यक्ष होता है। देर सवेर नहीं, ऐसा अवश्य होगा, ऐसा अवश्य होगा, निश्चित है। आपके आभा मंडल में जैसे ही वो प्रकाश होगा, देखो जो आपके निकट जो व्यक्ति है, मान लो वो आज भजन नहीं करता है, नहीं करना चाहता है, पर आत्मा तो उसकी भी सुख चाहती है, आत्मा तो उसकी भी वही रस चाहती है, उसकी आत्मा भी वही आनंद चाहती है। जिस दिन उसके आत्म को, जिस दिन उसके हृदय को आपके आभा मंडल से वो भजन की सुवास आई, वो भजन की झलक आपके आपके चरित्र व्यक्तित्व से उसको मिली, वो सहज लगेगा भजन में। हाँ, पर सीधी सरल सी बात है, मैं आपको कहता रहता हूं, बहुत कहने से कुछ नहीं होगा भाई, थोड़ा करने से होगा। बहुत कहिए मत, बहुत सुनिए भी मत, थोड़ा कहिए थोड़ा सुनिए, पर हो सके तो थोड़ा करिए, करना आरंभ करिए। और फिर मैं आपको स्मरण दिला दूं, ये मैं नित्य प्रति आपसे कहता हूं, ये कार्य आपका है, आपको ही करना है, आपके स्थान पर कोई नहीं कर सकता, ऐसी कोई व्यवस्था ही नहीं है। कामना की पूर्ति तो व्यापार से भी कराई जा सकती है। लोग रुपया दे देकर अपने निमित्त संकल्प करा करा कर अनुष्ठान कराते हैं। मुझे खबर नहीं कि उसमें कितनी सफलता उनको मिलती है कि नहीं मिलती, कुछ मिलता भी होगा। पर मैं एक बात आपको बता दूं कि जो कल्याण है, जीव का कल्याण भगवत भजन करने से होता है, और भगवत भजन गुरु की कृपा का बल लेकर स्वयं करना पड़ता है। आपके लिए कल्याण का कार्य आपको स्वयं करना पड़ेगा, ये पथ आपको बनाना पड़ेगा अपने लिए। ये पथ आपके लिए कोई आकर नहीं बनाएगा, आपको हिम्मत करनी होगी, आपको पुरुषार्थ करना होगा। हमारे उपनिषद आज्ञा देते हैं, उत्तिष्ठत जाग्रत प्राप्य वरान निबोधत, उठिए जागिए, प्राप्त करिए। आप मनुष्य हैं, आपको प्रभु ने अपनी सबसे श्रेष्ठ रचना बनाया है, अकारण नहीं बनाया, यहां आना व्यर्थ नहीं है। एक प्रश्न छोड़ देता हूं मैं आपके लिए, कई बार खबर नहीं आप स्वयं से पूछते हैं कि नहीं, जरा जीर्ण होकर, चिंता से ग्रस्त होकर, भयभीत होकर मर जाने के लिए जन्म नहीं हुआ है हमारा। टूट फूट कर बिखर जाने के लिए हमें ये अमूल्य नरदेह नहीं मिला है। कोई कारण है, आप यहां बैठे हैं, कोई कारण है, महामहिम की दृष्टि में है आप। हो सके तो इस अवसर का लाभ लीजिए, क्योंकि ध्रुवदास जी कह रहे हैं, जाके उर झलकत रहे तिन ही धरी ध्रुव देह। बाकी तो भाई काल का ग्रास है जीव। आपके मेरे जैसे कितने लोग, कितने जन रोज पैदा होते हैं, जन्मते हैं और फिर मरते हैं। देह किसने धारण की है? मनुष्य होने का, मनुष्य कहलाने का अधिकार किसको है? जिसके व्यक्तित्व से ये भजन की झलक आई है, जिसके व्यक्तित्व से ये भजन रस झलका है, उसी ने वस्तुतः मनुष्य की देह धारण की है।
करत भजन विधि सो विध्यो अरु आचार बहुतेर।
करत भजन विधि सो विध्यो अरु आचार बहुतेर।
प्रेम छटा की झलक बिन होत है सब अंधेर।
प्रेम छटा की झलक बिनु होत है सब अंधेर।
प्रेम छटा रंचक नहीं विधि को भजन अपार।
प्रेम छटा रंचक नहीं विधि को भजन अपार।
स्वादी स्वाद ना पावही घृत बिन जो जो नार।
स्वादी स्वाद न पावही घृत बिन ज्यो ज्यो नार।
सरल से शब्द हैं पर बड़ी गहरी बात ध्रुवदास जी यहाँ पर कहते हैं। कहते करत भजन विधि सो बिंध्यो अरु आचार बहुतेर। खूब आचार विचार से रहे, अपरस सपरस का भी खूब ध्यान रखा, इसे छुएं इसे न छुएं, माला करे तो ये उंगली लगे ये ना लगे, सुमेरु पार नहीं हो जाए। ऐसे झंझट में बहुत लोग पड़े रहते हैं। अब दोष किसी का नहीं है, जैसी शिक्षा मिलती है उसी प्रकार से व्यक्ति उसके तदनुकूल आचरण करता है। पर यहाँ एक प्रेमी संत, एक रसिक संत, एक भाव सिद्ध संत आपको मुझे भजन की विधि बताते हुए ये कह रहा है, बोले करत भजन विधि सो विध्यो अरु आचार बहुतेर। खूब विधि विधान का पालन किया, खूब विधि निषेध की चिंता भी की और आचार विचार का भी बहुत ध्यान रखा, पर कहते हैं प्रेम छटा की झलक बिन होत है सब अंधेर। मैं आपको एक छोटा सा प्रयोग करने के लिए देता हूं। आप माला करते हो, माला करना अर्थात भजन करना, भजन करना अर्थात प्रभु को स्मरण करना, प्रभु को याद करना। प्रभु को याद करने का नाम ही भजन है। जिस विधि से प्रभु याद रहे उसी का नाम भजन है। अब देखना, माला करते करते कब कब हृदय गदगद होता है, कब ऐसी घड़ी आती है कि जब आप ठीक से नाम का उच्चारण भी नहीं कर पाते हैं। प्रभु के सन्मुख खड़े हैं, गए हैं दर्शन करने, लेकिन प्रेम का स्पर्श होते ही जैसे ही नेत्र छलके, आप सन्मुख खड़े हैं लेकिन नेत्र में प्रेम अश्रु भरे हैं और आप दर्शन नहीं कर पाते। आप देखना, विचार करना, बहुत बड़े जीवन काल में ऐसी घड़ियां बहुत कम आती हैं, बहुत थोड़े से क्षण ऐसे आते हैं। और ध्रुवदास जी कह रहे बस वही क्षण है भजन का। कबीर तो कहते पल भर का ऐसा भजन बारे पाप भगाए। ऐसा भजन यदि पल भर का भी हो जाए तो पर्याप्त है, अन्यथा खूब विधि निषेध करते रहिए, प्रभु को इससे कुछ लेना देना नहीं है भाई।
आप किस जाति के हैं, आपका किस कुल में जन्म हुआ है, आपने किस संप्रदाय से शिक्षा दीक्षा पाई है, आप कितना विधि निषेध का पालन करते हैं, कम से कम वृंदावन कुंज बिहारी को तो इससे लेना देना नहीं है। ध्रुवदास कहते हैं भाई तिनकू तो एक प्रीत की सच्चाई सो काम है। ब्रजवासी तो बड़ी सीधी बात कहते हैं, बोले कोई माया ब्रह्म कहता है, कोई कहता है प्रकृति पुरुष है। हमारे श्यामा श्याम को कोई कहता है ये माया और ब्रह्म है, और कोई कहता है ये प्रकृति और पुरुष है। कहते हैं को माया ब्रह्म कहे, कोई प्रकृति पुरुष करी जाने, अरे वेदन की ये बात बड़ी, हम कहाँ गंवारिन जाने। महाराज जी एक बार श्री अतुल कृष्ण गोस्वामी जी कुछ चर्चा कर रहे थे और एक ब्रजवासन उनकी कथा सुन रही थी। अब वो कुछ कहते थे और उनकी भाषा शैली अद्भुत थी, उनका वाणी का वैभव, उनका वैदुष्य सब अनूठा था। तो वो संस्कृत निष्ठ उनका प्रवचन था और वो बड़े सुंदर सुंदर तत्सम शब्दों के साथ और प्रभु की लीला का गान कर रहे थे। और वो भोली भाली ब्रजवासिन वाह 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 जय हो जय हो कर रही थी। तो उसके पास में एक संस्कृत की प्राध्यापिका बैठी थी। उसको बड़ा आश्चर्य हुआ कि ये इसकी वेशभूषा देखकर तो ऐसा नहीं लगता कि पढ़ी लिखी भी कुछ हो, फिर महाराज का प्रवचन ऐसा सुन रही है, हृदयंगम कर रही है और आनंद ले रही है। तो उसे रहा नहीं गया। कथा के बाद उसने पूछा कि माताजी आपको इनकी बात सब समझ में आती है? तो वो ब्रजवासन क्या उत्तर देती है, बोली अरे इनकी बात उनको तो ब्रह्मा ना आए समझ सके, हम कहाँ समझेंगे। तो बोली आप तो बड़ा आनंद ले रही थी। बोली हम तो बस जी जाने कछु हमारे प्रिया प्रीतम की बात हो रही है, हम तो बस इतनो जाने हमारे प्रिया प्रीतम की कछु बात कर रहे हैं, हमको तो बस सुनने में ऐसे ही आनंद आ रहे हो। तो को माया ब्रह्म कहे और को प्रकृति पुरुष करी जाने। और एक सीधा साधा प्रेमी हृदय क्या कहता है, अरे वेदन की ये बात बड़ी, हम कहाँ गंवारिन जाने। वृंदावन की कुंजन, इन वृंदावन की कुंजों में, वृंदावन की कुंजन जोरी बरसत सुरस अगाध, इनकी प्रीत रीत जो जाने सोई साचो साध। कोई ये समझे ना समझे हमको इतनी समझ भली है, ठाकुर हमरे नंद लला है, ठकुरानी वृषभानु लली है। वो जो सहज प्रेम है ना प्रभु से, वो जो अपनापन है, ये मेरे हैं, ये मेरे हैं, बस ये भाव देखना, टटोलते रहना, ये भाव हृदय में आया कि नहीं। कई बार बड़े विस्तार से इस बिंदु पर भी चर्चा हुई, जितना सुख दुख है वो अपनेपन से है। जहां अपनापन है वहां पर सुख भी है, दुख भी है। और जहां जितनी घनिष्ठता है, संबंध की जितनी प्रगाढ़ता है, सुख और दुख की प्रगाढ़ता भी वहां पर उतनी है। जितना निकट का संबंध है उतनी ही प्रसन्नता भी होती है, उतनी ही पीड़ा भी होती है। तो प्रभु से देखना कोई संबंध है कि नहीं। आप जब नेत्र मूंद कर प्रभु का नाम लेते हो तो लगता है दूर किसी और लोक में बैठे किसी ऐश्वर्यशाली पुरुष का नाम ले रहे हो, या जिसका आप नाम लेते हो वो आपका अपना है? आपका अंतर्मन देखना उसे अपना मानता है कि नहीं। ये जो आत्मीयता है, बस यही भजन का सार सर्वस्व है, यही भजन का प्राण तत्व है। परम श्रद्धेय स्वामी रामसुख दास जी महाराज अपने जीवन के अंतिम दिनों में कहा करते थे, बोले भैया सार की बात एक है। सहज में कहते थे, बोले भाया सार की बात एक है, मैं हूं श्री भगवान का और मेरे श्री भगवान। जितना कुछ कहना सुनना है बस यही बात समझने के लिए है, अनुभव करने के लिए है, हृदयंगम करने के लिए है। तुम्हें छोड़ सुन नंद दुलारे, कोई ना मीत हमारो, अब तो आके बाह पकड़ लो, अब तो आके
बाह पकड़ लो
ओ मेरे प्रियतम।
प्रिय।
बस सार की बात ये भाई। और जैसे शंकराचार्य कहते हैं ना, पुनरपि जन्मम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम। मैं थोड़ा सरल शब्दों में इसे कह देता हूं कि अगर न मिलते इस जीवन में तो फिर लेते जन्म दोबारा। जब तक नहीं मिलोगे तब तक आना पड़ेगा, जब तक प्रभु नहीं मिलते तब तक आना पड़ेगा। इसलिए बड़ी बात यह भाई कि प्रभु से अपनापन हो जाए, प्रभु अपने लगने लगे, प्रभु प्रिय लगने लगे, प्रभु मीठे लगने लगे। और जब कोई अपना हो जाता है ना, तो अपने को याद करना नहीं पड़ता भाई, अपना तो याद में बना ही रहता है। कभी कभी तो ऐसा होता है अपने से मन हटाना पड़ता है पर मन हटता नहीं, मन हटाना पड़ता है पर मन हटता नहीं। एक बार किसी कुंज में बैठी गोपी ध्यान कर रही थी, नारद जी आ गए, नारायण नारायण कर दे। नारद जी ने दृश्य ब्रजभूमि में पहली बार देखा था, क्योंकि ब्रज नहीं जोग के जोग, यहां तो ध्यान किया नहीं जाता। और रसिक संतों की वाणी में मैंने पढ़ा है, हरिलाल व्यास जी रसकुल्या में लिखते हैं, बोले पूजा से भक्ति को त्रास होता है और ध्यान से भक्ति का ह्रास होता है। यहां तो प्रभु सन्मुख हैं, प्रत्यक्ष हैं, जी भरकर उनका दर्शन करिए, नेत्रों से नेत्र मिलाइए। तो गोपी बैठी ध्यान कर रही थी, नारद जी ने देखा भाई ऐसा दृश्य तुमने पहली बार देखा है, ब्रज की गोपी ध्यान करती है किसका? तो नारद जी पास में गए, गोपी ध्यान मुद्रा में बैठी है। नारद जी ने अपनी वीणा का तार झनकृत किया, श्रीमन्नारायण नारायण श्रीमन्नारायण नारायण नारायण। गोपी ने नेत्र खोल कर देखा, प्रणाम किया, बोली मैं पूछना चाहता हूं आप किसका ध्यान कर रही हैं? गोपी ने कहा अरे ध्यान नहीं कर रही नारद जी, मैं तो प्रयास कर रही हूं थोड़ी देर के लिए कन्हैया ध्यान से हट जाए। कन्हैया ध्यान से नहीं हटता।
क्या करें, थोड़ा प्रयास करती हूं कि किसी प्रकार थोड़ी देर के लिए तो कृष्ण की विस्मृति हो जाए, जिससे संसार का कार्य, व्यवहार का कार्य साध लें, ध्यान से हटते नहीं। तो जब आत्मीयता होती है और जब संबंध प्रगाढ़ होता है, फिर तो प्रयास भी करो तो वो याद जो है वो हटती नहीं, स्मृति धूमिल नहीं पड़ती, स्मृति धूमिल नहीं पड़ती। तो सब भजन का, साधन का सार स्वरूप जो भाव है ना, वो तो भाई यही है, मेरे हो जाए प्रभु, मेरे। ये जो वृंदावन के रसिकाचार्यों की सेवा का भाव है ना, हम लोग ये नहीं कहते कि हम प्रभु के हैं, हम कहते प्रभु हमारे हैं। इसीलिए उनका इतना ध्यान रखते हैं, इतना उनसे उनसे लाड़ दुलार करते, क्योंकि ये हमारे हैं। अपनी वस्तु का तो ध्यान रखा ही जाता है, उनका उसका लाड़ दुलार तो किया ही जाता है। तो ये बात यहां पर बाद में है कि हम आपके हैं, आप हमारे हैं, आप हमारे हैं। प्रेमी कहता है आप किसी के भी हों पर हम आपके हैं। गोपी ने उद्धव से कहा अरे जा रहा है, संदेश लेकर आया है, तो कुछ हमारी ओर से भी लेता जा, ये तो शिष्टाचार है, कोई आपके लिए प्रणाम भेजे तो आप भी उसके उत्तर में कुछ कहें। तो तू पाती लेकर आया है तो हमारी ओर से भी कुछ सुनता जा, कह देना उनसे जाकर कि गोपांगनाओं ने, आपकी इन बिना मोल की दासियों ने ये कहलाया है कि नीके रहें, भले उन्हीं के रहें, आप किसी के भी रहिए, पर श्याम सुंदर प्यारे आप सदा हंसते रहिए, प्रसन्न रहिए, मुस्कुराते रहिए। हमारी ओर देखिए हम तो भी आपकी हैं, हमारी ओर कभी ना देखिए हम तो भी आपकी हैं। चैतन्य महाप्रभु कहते हैं वो मुझे स्वीकार करे अस्वीकार कर दे, वो मुझे हृदय से लगाए या मेरे प्रेम पुष्प को अपने पांव तले कुचल दे, पर सर्वकाल सर्वविधि सदा सर्वदा मेरे प्राणनाथ श्री कृष्ण हैं, श्याम सुंदर हैं। और फिर कहते हैं प्रेम छटा रंचक नहीं, विधि को भजन अपार। और भाई कभी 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 ऐसा भी देखने में आता है, बहुत आचार विचार में पड़ने पर मन कठोर हो जाता है। ध्रुवदास जी ने ऐसा कहा, बोले अत्यधिक आचार तो अनाचार है। ऐसा ना हो कि आप अपना आचार विचार करते किसी जीव का हृदय दुखा बैठे, किसी जीव का हृदय दुखा बैठे। हाथ से माला चल रही है, नौकर को गाली दे रहे हो, कैसा भजन है ये कैसा भजन है? तो ध्यान रखना, ध्यान रखना, छोटे अपराध से बचने के लिए बड़ा अपराध नहीं कर बैठना। ये बड़ा अपराध है। किसी जीवात्मा को कष्ट पहुंचे आपकी वाणी से, आपकी क्रिया से, आपके शब्द से, ये तो बहुत बड़ा अपराध है। और मैं तो कहता हूं साधन सिद्धि राम पग नेहू, सोई कवि कोविद सोई रणधीरा, जो छल छाड़ी भजै रघुबीरा। नारद जी कह रहे यथा व्रज गोपिका नाम, भक्त की जो भक्त मंदिर की जो ध्वजा है वो गोपी है। और आप देखो गोपी को तो कोई आचार विचार आता ही नहीं, गोपी को तो कोई आचार विचार नहीं आता, शबरी को कोई आचार विचार नहीं आता था। कितनी भोली भक्ता रही होगी कि चख चख कर बेर देती है श्री रघुनाथ जी को। हालांकि कुछ संतों ने कहा है कि चखती नहीं थी शबरी, ने चखा नहीं बेर, वो तो एक वृक्ष का फल चखती थी, जिस वृक्ष का फल मीठा होता था उस वृक्ष से बेर चुन लाती थी। ऐसा भी कोई कहने सुनने में आता है एक वृक्ष पर सारे ही फल मीठे लगे, ऐसा तो होता नहीं। तो ये आचार विचार वाले कुछ लोग रहे होंगे जिनको ये विचार करने में कष्ट होता होगा, पर मैं कहता हूं सूरदास इसीलिए तो जस गाते हैं प्रभु का। झूठे फल सबरी के खाए, बहुविध भोग लगाई, हरे रामा बहुविध भोग शबरी के झूठे बेर खाने से ही मर्यादा पुरुषोत्तम प्रेमी भक्तों के आराध्य हो जाते हैं।
लगा।
श्री कृष्ण के स्वरूप को, श्री कृष्ण को पूर्णावतार कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यहां पर प्रेम की पूर्ण रूपेण स्वीकृति है। हंसता गाता कन्हैया, खिलखिलाता कन्हैया, प्रेम ही है भाई जो किसी को भी बड़ा बनाता है, प्रेम ही है जो किसी को भी श्रेष्ठ बनाता है। तो यहां कह रहे प्रेम की छटा रंचक नहीं है और विधि का भजन अपार। मैंने आपको बताया था ना, शायद एक माताजी ने मुझसे पूछा, बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है, आज ही उत्तर दीजिएगा। तो मैंने देखा, बोले जब मंत्र करे तो सांस कैसे लेना चाहिए, किस गति से लेना चाहिए? तो मैंने कहा माताजी लेना चाहिए बस, किसी भी गति से ले पर सांस ले। मैंने कहा कभी इस चक्कर में सांस लेना मत भूल जाना कि यहां से लूं वहां से नहीं लूं। माला करते हैं तो बोले ये उंगली माला को नहीं लग जाए, सुमेरु नहीं लांग जाए। भाई मैं फिर यहां से आपको कह रहा हूं, जिस दिन प्रभु को याद करते करते आप सुमेरु लांग जाओ, आपको पता भी ना पड़े, पहली माला उसी दिन होगी आपकी, वो आपकी पहली माला होगी जिस दिन आप प्रभु को याद करते करते सुमेरु लांग गए और आपको पता भी नहीं चला। तानसेन गाते थे अकबर के दरबार में, तो तानसेन को कभी कभी बड़ा क्रोध आता था, बड़ी खींच आती थी कि कैसे नीरस से लोग हैं, इनके सामने मैं नहीं गाऊंगा। एक दिन अकबर से कहा, बोले आलमपना मैं आपके दरबार में सिर्फ आपके लिए गाऊंगा, इन सब के लिए नहीं गाऊंगा, या फिर जो रिजवार हो वो बैठे।
तो अकबर ने बीरबल से कहा, भाई अब रिजवार कैसे चुने? बीरबल ने कहा यह कार्य मैं कर दूंगा। अगले दिन बादशाह का हुक्म पढ़ के सुना दिया गया, भाई जब तानसेन गाएंगे तो जिसने सर हिलाया वाह वाह किया उसका सर कलम कर दिया जाएगा। अब बड़े सावधान होकर सब बैठे, तानसेन गा रहे हैं और तानसेन का गाना कैसा है, धरा मेरू सब डोलते तानसेन की तान। तानसेन गा रहे हैं, राग रागिनी का रंग चढ़ने लगा और सब बनकर बैठे हैं कि गर्दन नहीं हिल जाए कहीं, वाह नहीं हो जाए कहीं। एक था, जैसे ही वो राग का रंग चढ़ा, वो स्वर का माधुर्य बढ़ा, सर हिलाने लगा और फिर वाह वाह वाह। तानसेन ने वही गाना रोका, बोले बस केवल ये व्यक्ति बैठ सकता है, इसके सामने गाऊंगा और कोई दरबार में नहीं हूं, केवल यही व्यक्ति योग्य है मेरा संगीत सुनने के। तुलसी मेरे राम को रीझ भजो या की। विधि निषेध में वो बड़े जो प्रभु के प्रभाव का भजन करता हो। प्रभाव का भजन कौन करेगा? जिसको प्रभु से कुछ लेना देना होगा। अर्थात जो सकाम भाव से कोई अनुष्ठान करता है उसके लिए सब विधि निषेध है। जैसे प्रभु के प्रेम के लिए प्रभु को भजना है, उसके लिए तो संत कहते हैं तुलसी मेरे राम को रीझ बजो या खीज। अरे प्रभु के स्वभाव का विचार करिए। गई मारन पूतना कुछ काल कूट लगाए। एक बार श्री कृष्ण के स्वभाव का विचार तो करो, कैसा प्रभु का स्वभाव है। मातु की गति दई ताही कृपाल यादव राय। कन्हैया ने ये नहीं देखा विष पिलाया है, कन्हैया ने कहा छाती से लगाकर मुझे दूध पिलाया है इसने। मातु की गति दई ताही कृपाल जादव राय। जो प्रभु के स्वभाव का विचार करेंगे वो कभी इस प्रपंच में नहीं पड़ेंगे भाई। कंडा बीनती बीनती जनाबाई विठल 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 करती है और झगड़ भी पड़ती है। और कबीर जी जैसा कोई परम संत देखकर हैरान हो जाता है, ये कैसी भक्त का दर्शन करने आए हम, गोबर के कंडों के लिए लड़ रही है। पर जनाबाई कहती कंडा साधारण नहीं है मेरा। कबीर जी ने पूछा कंडे में क्या विशेषता हो सकती? बोली कान से लगाइए खबर पड़ेगी। कबीर कान से लगाते हैं जनाबाई का थापा हुआ कंडा, और कंडे से आवाज आती है, विठल विठल विठला माझा पांडुरंग विठला, विठल विठल विठला पांडुरंग विठला। आपका मन है कीर्तन का, गाइए। विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला, विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला
पांडुरंग विठ्ठला,
विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला माझा पांडुरंग विठ्ठला, विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला
विठ्ठला। विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला।
अच्छा, बहुत दिन हो गए आप ताली बजाते बजाते थोड़ा आगे आगे नहीं हुए। <laughs> थोड़ा थोड़ा आगे आ जाइए। विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला,
विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठला पांडुरंग विठ्ठला।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा,
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा
गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा,
गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा,
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
प्रेम से सब कहिए। गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा,
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
देखो, प्रभु के आगमन की वेला है, प्रभु के प्राकट्य की वेला है। और मुझे तो लगता है भाई, इस सृष्टि में इस समय सबसे शुद्ध अगर कोई वस्तु है तो वो केवल प्रभु का नाम है। बाकी सब मिलावटी है, हम आप सब मिलावटी हैं, प्रभु का नाम शुद्ध है। इसी शुद्ध वस्तु से प्रभु की वस्तु प्रभु को निवेदन करते हुए प्रेम से गोविंद राधे माधवा,
गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा,
गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा,
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा,
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा,
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
मैं राह ना जानूं प्रेम की, सांवरिया चित चोर,
सांवरिया चित चोर,
दो ऐसा संकेत कछु मेरा होवे हृदय विभोर, मेरा होवे
हृदय विभोर,
मेरा होवे हृदय विभोर। बहे अखियन रस धारा, बहे
अखियन रस धारा।
केशव कलिमल हरण नाम का मिले सहारा। गोविंद राधे माधवा
गोपाल राधे माधवा।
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 गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
गोविंद राधे माधवा गोपाल राधे माधवा।
और प्रेमी तो जिस प्रसाद की सदा अभिलाषा लगाए रहता है, बस केवल इतना ही है। रख शीस सदा तुव चरणन पे निज असुवन से पग धोता रहूं, निज असुवन से पग धोता रहूं। कबीर तो कहते हैं, कबीरा हंसना छोड़ दे और कर रोने से प्रीत, बिन रोए क्यों पाइए परम प्यारा मीत। गालिब कहता है, रोने से और इश्क में बेबाक हो गए और धोए गए हम इतना कि बस पाक हो गए। कैसे जाएगा ये अंतर का कलुष? ये प्रेम के अश्रुओं के साथ ही बहता है भाई। इसीलिए मैंने कहा ध्यान देना, अपनी इस भजन यात्रा पर भी ध्यान देना। वो घड़ियां कौन सी थी? वही भजन के क्षण थे जब अकारण बस प्रभु को स्मरण करके भर आए हो नेत्र।
रख शीस सदा तुव चरणन पे निज असुवन से पग धोता रहूं, निज
असुवन से पग धोता रहूं।
ब्रजराज तुम्हारे प्रेम में मैं बस यूं ही निरंतर रोता रहूं, बस
यूं ही निरंतर रोता रहूं।
अच्छा, एक और बात मुझे लगता है, कोई रो रो कर पुकारे तो शीघ्र आना पड़ता है प्रभु को। हमारे भोलानाथ जी भोली सखी रोते ही रहे, प्रिया जी की याद में रोते ही रहे, और मात्र 42 वर्ष की अवस्था में श्री जी के चरणों की प्राप्ति हुई। इसीलिए कबीर ने कहा, अरे मन हंसना छोड़ दे, रोने से कर प्रीत, बिन रोए क्यों पाइए परम प्यारा। तो रखसीस सदा तुव चरणन पे और निज आंसुअन से पग धोता रहूं। पूर्व भी मैंने कभी कहा था, प्रेमी के प्रेमाश्रुओं से अधिक पवित्र इस त्रिलोकी में और कुछ नहीं है। गंगा की धारा तो पवित्र करती है, सेवा और तीर्थ भ्रमण फलत है काले ही पाए। गंगा की धारा तो पवित्र करती है, पर प्रेम के अश्रु जैसा अंतर्मन को धोते हैं वैसा और कोई साधन नहीं है। प्रभु के नाम का आश्रय लेकर और प्रभु की याद, प्रभु की स्मृति पाए तिहारो प्रेम किशोरी, और छकी फिरूं मैं ब्रज की खोरी। तुब गुण गावत दिवस बितावत दृग झर लावत, है हो प्रेम विभोर श्री राधे कीजे कृपा की कोर।